नमस्कार दोस्तों, NewsClick के Khoj Khabar कार्यक्रम में आप सबका स्वागत है। आज हम अलग-अलग सी दिखने वाली खबरों के बीच आपके साथ मिलकर कनेक्शन ढूंढेंगे और देखेंगे कि बड़े फलक पर, बड़े कैनवास पर ये खबरें हमसे, आपसे, हमारे प्यारे वतन से क्या कहना चाहती हैं। सबसे पहले तो दिली मुबारकबाद कि देश के पास बैडमिंटन में थॉमस कप मिला है। तिहत्तर साल बाद विश्व बैडमिंटन के सबसे प्रतिष्ठित टीम इवेंट थॉमस कप में भारतीय शटलर लक्ष्य सेन, किदाम्बी श्रीकांत ने सिंगल के मुकाबले में जीता और डबल में चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज ने उनकी जो जोड़ी है उसने परचम लहराया। और निश्चित तौर पर यह बहुत अप्रत्याशित था। जिन खेलों के बारे में बहुत चर्चा होती है, जिसमें बहुत पैसा लगता है, उसकी तुलना में बैडमिंटन में बहुत कम ध्यान कॉरपोरेट जगत का, पैसे का जाता है। निश्चित तौर पर यह उनकी मेहनत से नसीब हुआ।
एक तरफ देखिए कि बैडमिंटन में भारत दुनिया में नाम कमा रहा है और वहीं दूसरी तरफ देखिए कि एक बार दोबारा देश के भीतर babri masjid ध्वंस की यादें ताज़ा की जा रही हैं। जिस तरह से बनारस में Gyanvapi मस्जिद के इर्द गिर्द मामले को बढ़ाया जा रहा है, तूल दिया जा रहा है, जिस तरह से मीडिया इस पे लगातार रिपोर्टिंग कर रही है, जिस तरह से इसमें एक तरफा बातें हो रही हैं, उससे ये आशंका बलवती हो चुकी है इस समय कि यह 2024 से पहले की babri masjid है।
दोस्तों, देश की राजधानी दिल्ली गर्मी से झुलस रही है। यूं तो पूरा देश ही गर्मी से त्राही त्राही कर रहा है। तापमान रविवार यानी 15 मई को देश की राजधानी में 50 डिग्री सेल्सियस के आसपास पहुंच गया। अब आप देखिए कि जिस समय हम सब झुलस रहे हैं गर्मी से, उस समय मानवता, इंसानियत को तार तार करने वाली ये तस्वीरें हमसे, आपसे सवाल पूछती हैं। ध्यान से देखिए स्क्रीन पर इन तस्वीरों को। यह पहली तस्वीर दिल्ली के मुंडका इलाके से है, जहां 27 भारतीय नागरिक आग से झुलस गए। इनमें 21 महिलाएं, लड़कियां थीं। अधिकांश महिलाएं, लड़कियां गरीब, निम्न मध्यम परिवार से आती हैं। उनमें से कई लड़कियों के पास तो अपने घर को चलाने की जिम्मेदारी थी। वे पहली बार काम के लिए घर से बाहर निकली थी और हर मौत के साथ एक घर दफन हुआ है। यहाँ इस घटना की बात करना इसलिए बेहद जरूरी है क्योंकि जिस फैक्ट्री में यह आग लगी वह फैक्ट्री कोई दूर दराज या अंदर के इलाके में नहीं थी। यह मुंडका मेट्रो स्टेशन के बिल्कुल बगल में थी, सामने थी। और यहाँ पर सारे नियम कायदे कानून धता बताकर बड़े पैमाने पर लोग काम कर रहे थे, फैक्ट्री चल रही थी और सबको इसकी जानकारी थी। आम आदमी पार्टी का कहना है कि इसके मालिक भाजपा से जुड़े हुए थे, यहाँ के एमसीडी पर भाजपा का कब्जा है। लेकिन सवाल बहुत साफ है कि चाहे जिम्मेदारी भाजपा की हो या दिल्ली सरकार की, क्योंकि दिल्ली सरकार के पास भी जो पूरी मशीनरी है निगरानी की, औचक निरीक्षण का जो अधिकार है, वह सब सबके गोद में था। बड़े पैमाने पर गरीब घर के लोग यहाँ पर काम कर रहे थे और तमाम तरह के नियम कायदे कानून जो बहुत ज़रूरी हैं, बहुत बुनियादी हैं, हरी झंडी देने के लिए, इस तरह की फैक्ट्री को चलने के लिए, उनका किसी तरह से किसी भी स्तर पर पालन नहीं हुआ। ए, अब देखिए, एक बहुत सीधा सा सवाल जो मैं पूछना चाहती हूं आपसे, जो दुर्घटना मुंडका में हुई, क्या उसका कोई कनेक्शन जो देश की राजधानी दिल्ली में बुलडोजर चल रहा है उसे जोड़कर देखा जा सकता है? मिसाल के तौर पर आप देखिए कि यह बुलडोजर चल रहा है शाहीन बाग में, यह बुलडोजर चल रहा है जहांगीरपुरी में, मदनपुर खादर में, और यहां पर क्या कहा जा रहा है कि जिन गरीबों ने अपने घर बनाए हैं, आशियाने बनाए हैं, इसमें नियमों का पालन नहीं किया, इंक्रोचमेंट किया है और इसे इतनी गर्मी में तोड़ा जा रहा है, लोगों को सड़कों पर उतारा जा रहा है। जिस समय गर्मी से हम और आप त्राही त्राही कर रहे हैं, उस समय अनगिनत घरों को तोड़ा जा रहा है बुलडोजर के जरिए। यहां पर जब बात गरीब की होती है, जब बात गरीब में मुसलमान और दलित समाज की होती है, पिछड़े समाज की होती है, तब आप देखिए कि सारे नियम कायदे कानून याद आ जाते हैं। लेकिन यही बुलडोजर पर बैठी सत्ता मुंडका में या मुंडका जैसी अनगिनत जगहों पर गरीबों की जिंदगी से खिलवाड़ करने वाली फैक्ट्रियों को नहीं देख पाती, देखना चाहती नहीं है, क्योंकि कहीं पर जो एमसीडी है वह भाजपा के पास है, वह व्यक्ति जो गिरफ्तार होता है उसका भाजपा के साथ कनेक्शन निकलता है और उस पर आम आदमी पार्टी आंखें मूंदे रहती है। यह जो कनेक्शन है कि सत्ता बुलडोजर पर जब बैठती है तो उसे कौन दिखाई देता है और कौन नहीं दिखाई देता, और मारा जाता है गरीब, महिलाएं, दलित और अल्पसंख्यक। अब मैं आपको ले चलती हूं Karnataka की तरफ। Karnataka में आपको जो नक्शा दिखाई दे रहा है उसमें बहुत ध्यान से देखिए, यह इलाका जिसके बारे में हम आपसे बात करना चाहते हैं, यह केरल से सटा हुआ इलाका है, मडिकेरी का इलाका है। यहाँ पर कोडगु जिले में पोनमपेट इलाके में साई शंकर शैक्षणिक संस्थान में एक सप्ताह तक हथियार प्रशिक्षण शिविर चला। यह बजरंग दल के द्वारा आयोजित था। Vishva Hindu Parishad के पोस्टर लगे हुए हैं। पोस्टर में आपको कई चेहरे ऐसे भी दिखाई दे रहे हैं जिनका सेना के साथ बहुत गहरा ताल्लुक रहा है। यह इसी इलाके के लोग बताए जाते हैं। स्क्रीन पर जो आपको फोटो दिखाई दे रही हैं उसमें भाजपा के विधायक भी हैं, जिनका नाम अप्पाचुरजन है। वो मणिकरी से ही भाजपा के विधायक हैं। इस पूरे इलाके में कुर्ग जाति के लोग बसते हैं। केरल से सटा हुआ यह इलाका है और यहाँ पर बहुत लंबे समय से भारतीय जनता पार्टी, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, बजरंग दल, Vishva Hindu Parishad हथियारों के जरिए, हथियारों की ट्रेनिंग के जरिए बड़े पैमाने पर नौजवानों को और नौजवानों में सिर्फ और सिर्फ लड़कों को प्रशिक्षित कर रही है, हथियारों से लैस कर रही है। और जिस तरह की खबरें हमारे सामने हैं, जो स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रही हैं, जिस तरह से बड़े पैमाने पर त्रिशूल बांटे गए, जिस तरह से बड़े पैमाने पर बंदूक चलाने की ट्रेनिंग हुई, आठ दिन तक ये ट्रेनिंग हुई, जिसे खुद यहाँ पर आए लोगों ने व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर डाला, ट्विटर पे डाला। ये जो हिंसा की ट्रेनिंग है, ये जो नफरत की ट्रेनिंग है, यह इस इलाके में खुलेआम हो रही है। और इसे राजनीतिक वरदहस्त नहीं, जो वहां पर सत्ता में बैठी भाजपा है वह हाथ मिलाकर साथ चल रही है। मकसद क्या है? मकसद बहुत साफ है कि Karnataka सहित आसपास के पूरे इलाके में जो नफरती एजेंडा फैलाना है, पसारना है, नौजवानों को हथियारों से लैस करके एक उन्मादी भीड़ में तब्दील करना है, यह सब कुछ चल रहा है। अब सवाल यह है कि यहाँ पर हम और आप किससे पूछें, कहाँ जाके पूछें कि इसे कहाँ से हरी झंडी मिली है, देश के किस कानून के तहत यहाँ पर इतने बड़े पैमाने पर लोगों को सार्वजनिक तौर पर हथियारों से लैस किया जा रहा है। यह सब कुछ देश के कानून के खिलाफ है। लेकिन इसी Karnataka में जहां पर हिजाब पहनकर लड़कियां पढ़ने नहीं जा सकती, उन्हें रोक दिया जाता है, उनके खिलाफ एक पूरी की पूरी हिंसक भीड़ को उतारा जाता है, वहीं पर ये तमाम भीड़ हथियारों की ट्रेनिंग ले रही है। ये जो दो भारत बन रहे हैं कि एक तरफ हथियार को खुली छूट है और दूसरी तरफ बुनियादी अधिकार पर कुठाराघात, इन्हें हम और आप अगर नहीं देखेंगे तो शायद देश का भविष्य इसी तरह के त्रिशूल और इसी तरह से जो हथियारों की ट्रेनिंग हो रही है उसमें हिंसा के हवाले कर दिया जाएगा। और आज जब मैं आपसे यह बात कर रही हूं, आज पूरा देश बुद्ध को याद कर रहा है। और जब हम बुद्ध को याद करते हैं तब हम याद करते हैं सत्य को, अहिंसा को और प्रेम को। और ये जो तस्वीरें अभी आपने स्क्रीन पर देखी हैं, यह सब बुद्ध के रास्ते का निषेध करने वाली हैं। और अंत में आपको ले चलती हूं दो आंदोलनों से रूबरू कराने के लिए। छत्तीसगढ़ के सिलगेर में एक अलग ढंग का आंदोलन वहां के आदिवासी कर रहे हैं और वह मांग कर रहे हैं सरकार से कि आदिवासियों की हत्या पर सरकार क्यों उतारू है। यहां पर आपको जो तस्वीर दिखाई दे रही है, जो वीडियो दिखाई दे रहा है, उसमें जो आदिवासी हैं वो अपनी पारंपरिक वेशभूषा में नृत्य करते हुए सरकार से मांग कर रहे हैं कि आदिवासियों के खिलाफ उनकी ही जमीन पर जो कब्जा करने की, कॉरपोरेट को सौंपने की, अडानी को सौंपने की पूरी की पूरी कोशिश चल रही है, वह बंद होनी चाहिए। ये आदिवासी पिछले साल 17 मई को उनके गांव पर जो जमीन पर रातों रात नए सैन्य कैंप बने थे, उसके विरोध में प्रदर्शन कर रहे थे। उस समय वहां पर सुरक्षा बलों ने गोलियां चलाई थी, जिससे आदिवासियों का जन जंगल जमीन पर जो अधिकार है उसका हनन हुआ था। तब से शुरू हुआ आंदोलन अब तक चल रहा है और इनकी मांग सिर्फ एक है, हमें हमें जीने का हक चाहिए, हमें अपनी जमीन पर हक चाहिए। अब आप देखिए, छत्तीसगढ़ के आदिवासी सरकार से मांग कर रहे हैं कि उन्हें सम्मान से जीने का अधिकार चाहिए, सरकार उन्हें मारना कब बंद करेगी। और वहीं देश की राजधानी दिल्ली में भी सफाई कर्मचारी मांग कर रहे हैं कि आजादी के 75वें साल का जश्न तो सरकार मना रही है, लेकिन सीवर और सेप्टिक टैंक में भारतीय नागरिकों को मारना बंद नहीं कर रही। 75वें साल के जश्न पर सवाल उठाते हुए सफाई कर्मचारी आंदोलन ने 75 दिन का आंदोलन शुरू किया है देश के कोने-कोने में, और इसमें मांग सिर्फ यही है, StopKillingUs. यहां पर याद रखना जरूरी है, पिछले साल अगस्त 2021 से लेकर अब तक 58 भारतीय नागरिक सीवर और सेप्टिक टैंक में मारे जा चुके हैं। सरकार चुप है, प्रधानमंत्री चुप है, मानो इन मौतों से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। ये दो अलग-अलग आंदोलन भारतीय लोकतंत्र में जीने के अधिकार मांग रहे हैं, भारतीय लोकतंत्र को जवाबदेह बनाने की कोशिश कर रहे हैं और शायद इनकी मांगों को सुना जाना बेहद जरूरी है। शुक्रिया।